तो हेलो गाइज, अभी हम करने वाले एक affidavit का सैंपल। ये जो affidavit, affidavit बहुत सारे टाइप के होते हैं, पर ये अगर हमने भर दिया तो हमें जितने भी affidavit होते हैं उनको भरना आ जाएगा कि कैसे फिल किया जाता है, और साथ ही उन्हें पढ़ना भी आ जाएगा कि क्या मतलब होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। हमारे सामने पहला आता है इन द कोर्ट ऑफ, तो पहले ये स्पेस और ये स्पेस। तो इन द कोर्ट ऑफ में लिखेंगे हम कौन से कोर्ट में है, ठीक है, और वो कोर्ट है कहाँ पे, एट के बाद लिखेंगे वो कोर्ट है कहाँ पे, प्लेस, जैसे दिल्ली में है, कहाँ पे, उस जगह का नाम लिखते हैं, ठीक है, प्लेस का नाम। नेक्स्ट आता है in the matter of dash versus dash. तो ये जो दो ए डैश वर्सेस डैश, इसमें हमें ये भरना होता है कि किस, कौन प्लेंटिफ है और कौन डिफेंडेंट है, जैसे जिसने कंप्लेंट की उसका नाम और जिसके खिलाफ किया उसका नाम, तो ए वर्सेस बी ऐसे लिखना होता है। सूट नंबर, ये हमें कोर्ट से मिलता है जब हम केस करते हैं तो आगे प्रोसीजर में मिलता है सूट नंबर और year, suit number, suit dash of dash, यहाँ पे हमें सन लिखना होता है जब हमने फाइल किया है वो केस, और ये जब affidavit हम सबमिट करने जा रहे हैं तब का उस केस के अंदर। नेक्स्ट आता है सूट फॉर, आपने जो सूट डाला है वो किस चीज़ के लिए सूट डाला है, वो वहाँ पे जैसे कि हिंदू मैरिज एक्ट में डाला है, किस चीज़ में डाला है, तो वो यहाँ पे लिखना होता है। नेक्स्ट आता है affidavit ऑन बिहाफ ऑफ, अगर आप यहाँ पे किसी के बिहाफ पे affidavit फाइल कर रहे हो तो उसका नाम लिखना है किसके बिहाफ पे। Next line, I son of dash, पहले आप अपना नाम लिखोगे, मैं ये हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मैं vishal सिंह, सन ऑफ पिताजी का नाम, फिर रेजिडेंट ऑफ, यहाँ पे अपनी जगह जहाँ पे आप रहते हो, आपके घर जहाँ पे सिचुएटेड है वहाँ पे, do hereby solely declare and affirm on oath as under, मतलब आप यहाँ पे कसम खाते हो कि मैं जो भी यहाँ पे बोल रहा हूँ वो सारे सच है, और क्या मैं बोल रहा हूँ वो वन टू थ्री इन तीनों स्टेटमेंट्स में मैं कहता हूँ। जैसे फर्स्ट स्टेटमेंट में क्या है, डेट, आप एक स्टेटमेंट में लिख दोगे जो भी आप कहना चाहते हो, तीन, तीन से ज़्यादा भी आप लिख सकते हो affidavit में, तो मतलब आप अपनी पूरी बात को यहाँ पे लिख देते हो, ठीक है। लिखने के बाद यहाँ पे सिग्नेचर करना होता है आपको, ठीक है, यहाँ पे प्लेस, यहाँ पे डेट, जहाँ पे आप कर रहे हो वहाँ पे जो affidavit जहाँ पे भरा गया है वहाँ पे जगह का नाम, मतलब जहाँ पे आप समझ लो भर के सबमिट करना चाहते हो ना, सपोज करो मैंने भर लिया, मुझे देना रोहिणी कोर्ट में, तो उस जगह का नाम और डेट जब मैंने ये affidavit भरा है। और लास्ट में ये वेरिफिकेशन, ये जो होता है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि I dash do hereby verify कि मैं जो जिसने ये फाइल किया है, जिसने यहाँ पे भी किया था ना ऊपर वाले में, तो वही यहाँ पे भी उसका भी नाम सेम आएगा कि मैंने ऊपर do hereby verify that the content of para one two three, मतलब पैरा वन टू थ्री तीनों paras are correct to my knowledge, कि जितने भी तीनों पैराग्राफ जो लिखे हैं ना मैंने, तीन से ज़्यादा भी अगर लिखे हैं तो वो तीनों मेरी नॉलेज में करेक्ट है, कुछ गलत नहीं है, एंड बिलीव, मतलब मैं मानता हूँ उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो मुझे नहीं पता है, जितना मुझे पता है वो मैंने लिख दिया, वो सारे के सारे सच है। ये, ये एक ओथ होती है, तो मैं ओथ में कसम खा रहा हूँ कि ये सब सच है। Nothing has been cancelled thereof, मतलब यहाँ पे कुछ भी ऐसा गलत नहीं है जो कैंसिल करने लायक है। प्लेस जहाँ पे आपने वेरीफाई किया और जिसको सबमिट करना है, डेट, और यहाँ पे सिग्नेचर। इसको डेपोनेंट भी कहते हैं कई जगह पे। डेपोनेंट मतलब जो करवा रहा होता है affidavit को, ये affidavit को जो लिखवा रहा होता है, जो बनवा रहा होता है, जिसको सबमिट करना होता है उसका नाम आता है। तो प्लेंटिफ जिसने कंप्लेंट करी उसका सिग्नेचर, ठीक है। अगर वो डिफेंडेंट है तो उसका सिग्नेचर। उम्मीद करता हूँ आपको छोटी सी वीडियो समझ में आ गई होगी।